Dev Next Level.
नमस्ते, मैं हूं देव, आपका म्यूजिक इंस्ट्रक्टर। बात करते हैं melodyne की। आज की डेट में म्यूजिक प्रोडक्शन में melodyne एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। आइए जल्दी से देखते हैं melodyne क्या चीज़ है। मैं एक फोल्डर में गया और यहां से मैंने एक वोकल फाइल ली और यहां पर मैं वोकल्स रख दिए हैं। इसकी टेम्पो है 90, तो जल्दी से इसे 90 कर देते हैं। एक बार सुन लेते हैं।
ਮੈਂ ਨੀ ਡੱਕਦੀ ਜੋ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਕਰ ਵੇ, ਦੱਸ ਦੇ ਜੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲੈ ਸੁਭਾਅ ਜੱਟਾ ਆਪਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਦੇਣਗੇ।
बहुत बढ़िया। अब melodyne अगर आपने ऑलरेडी इंस्टॉल कर रखा है, बहुत बढ़िया बात है। अगर आपने Studio One प्रोफेशनल परचेज किया है तो यहां गए Studio One, यहां गए Studio One इंस्टॉलेशन, इस पर क्लिक करेंगे और यहां देखेंगे melodyne इसेंशियल आपको ऑलरेडी इसके अंदर इंक्लूडेड मिलता है। इस पर क्लिक करेंगे और इंस्टॉल कर लेंगे। जब आपका melodyne इंस्टॉल हो चुका है Studio One में तो आपने क्या करना है, ऑडियो पर गए, राइट क्लिक किया, यहां से हम गए ऑडियो और यहां से गए हम एडिट विद melodyne. इस पे क्लिक किया और आपके सामने आ गया है melodyne. जहां जहां सिंगर ने जो जो नोट्स गाए थे melodyne वहां वहां पर दिखा रहा है। एक बार सुन लेते हैं।
ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਕਰ ਵੇ, ਦੱਸ ਦੇ ਜੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲੈ ਸੁਭਾਅ ਜੱਟਾ ਆਪਣਾ।
राइट, और जहां जहां सिंगर ने विब्राटो दिया है, जैसे कि यहां, तो हम पिच मॉड्यूलेशन उसकी सुन भी सकते हैं, देख भी सकते हैं। यहां पर सुनिएगा।
ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ।
राइट, कितना ही आसान। अब सॉफ्टवेयर ने अपने हिसाब से सारे नोट देखे और उसने कहा कि ये डी शार्प माइनर है या ई फ्लैट माइनर, जबकि ऐसा नहीं है। जो मेरा गाना है वो सी शार्प माइनर पे था, यानी कि डी फ्लैट पे था। तो इसके हिसाब से नहीं चलना है, अपनी समझ भी साथ-साथ रखनी जरूरी है। तो मैं यहां गया और मैंने कहा कि इसको ये स्केल मैं देना चाहूंगा। अब दूसरी चीज, हो सकता है आपका इस तरह से नजर ना आ रहा हो, उसका रीजन है एल्गोरिदम, आपका जो स्केल है वो यूनिवर्सल हो रखा है इस तरह से। सो अगर आपका इस तरह से आया है तो आपने जाना है एल्गोरिदम और वहां सिलेक्ट करना है मेलोडिक, रिडिटेक्ट, वापस इस तरह से नजर आ जाएगा। और जिनका ऑलरेडी ऐसा दिख रहा है उन्हें वहां जाने की जरूरत नहीं है। अब सबसे पहली चीज, मैं यहां जाता हूं, इस ऑप्शन पे है करेक्ट पिच मैक्रो, इस पे क्लिक किया तो यहां पर है मेरा पिच सेंटर। इसको देखिएगा, जैसे ही मैं धीरे-धीरे आगे की तरफ मूव करूंगा 100% की तरफ, ये जो नोट है आप देख रहे हैं ना ही ये ब्लैक पर आया है ना ही व्हाइट पे आया है, ये कहीं बीच में श्रुति में कहीं फंसा हुआ है। तो जैसे ऑटो ट्यून करता है कि नोट को उठा के अपनी सही जगह पर रख देता है, लेकिन उससे थोड़े से आर्टिफैक्ट्स आते हैं, ये एग्जैक्टली वहां रख देता है बिना आर्टिफैक्ट्स के, या हम बोल सकते हैं बहुत मिनिमम आर्टिफैक्ट्स।
ये मैं धीरे धीरे पिच को सेंटर कर रहा हूं और आप देखेंगे नीचे सारे नोट्स अपनी अपनी जगह पर जा रहे हैं। अब ये किस हिसाब से डिसाइड कर रहा है कि कौन सा नोट कहां जाना चाहिए। ऑब्वियसली हमने इसे बताया कि सी शार्प माइनर मेरा स्केल है। जब सी शार्प माइनर मेरा स्केल है तो उसके जो भी सात नोट हैं उसके पास पास जो जो भी नोट होगा, जैसे ये वाला नोट अब यहाँ है तो ये नीचे नहीं ऊपर ही लेके जाएगा, क्योंकि इसे दिख रहा है कि 80 परसेंट ये ऊपर की तरफ है। ये देखिए, राइट। तो 100 परसेंट करने की जरूरत नहीं है क्योंकि हो सकता है इससे थोड़े बहुत आर्टिफैक्ट आ जाए, बहुत ज़्यादा डिजिटल हो जाए, बट फिर भी चलिए हम करके देख लेते हैं। वैसे जो मम्बल रैप या इस तरह के और थोड़े कम सुर वाले सिंगर होते हैं जो सुरीले नहीं, जैसे फॉर एग्जांपल ये सिंगर बहुत रियाजी है, बहुत ही अच्छा सिंगर है, इसलिए इस पर उतना करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। पर काफ़ी सिंगर हमारे स्टूडियो में इस तरह के आएंगे जो रियाजी नहीं होते, शौकिया होते हैं, उन पर melodyne बहुत ज़्यादा काम करता है। मैंने कर दिया ओके, एक बार सुनते हैं।
ਮੈਂ ਨੀ ਡੱਕਦੀ ਜੋ ਕਰਨਾ ਤੂੰ ਕਰ ਵੇ, ਦੱਸ ਦੇ ਜੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ ਚੇਂਜ ਕਰ ਲੈ ਸੁਭਾਅ ਜੱਟਾ ਆਪਣਾ।
राइट, और अगर मैं इसका कोई सुर चेंज करना चाहूं,
ਓ ਤਾਂ ਕੋਈ
अब सुनते हैं ये क्या बना।
ਦੇ ਜੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ
दर्द तो होरता तरद तो होरता
ਦੱਸ ਦੇ ਜੇ ਤੇਰੇ ਦਿਲ 'ਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ
होरता, और पहले क्या था
ਕੋਈ
कुछ और देखते हैं।
ਦਿਲ 'ਚ ਕੋਈ ਹੋਰ ਤਾਂ
कोई होरता। तो आप देख रहे हैं कि एक एक नोट को हम अपने हिसाब से कंपोज कर सकते हैं, कॉम्पोजिशन ही पूरे गाने की चेंज कर सकते हैं। और जहां पर विब्राटो हो, जैसे ये वाले नोट के ऊपर विब्राटो था,
ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ
तो यहां से मैं जाऊंगा पिच टूल, इस पे मैंने प्रेस करके रखा हुआ है और नीचे जाता हूं पिच मॉड्यूलेशन टूल, इसे सिलेक्ट किया, यहां गए। अब आप देखिएगा मैं प्रेस करके रखूंगा और ऊपर नीचे करूंगा तो विब्राटो जो है, यानी कि जो पिच की मॉड्यूलेशन है वो कम या ज्यादा होगी। अभी क्या है,
ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ
ये पकड़ा, थोड़ा सा कम किया, सुनते हैं।
ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ
आप देख रहे हैं सुरों में अजीब सा फर्क आना शुरू हो गया है। मैंने इसे बिल्कुल फ्लैट कर दिया, जैसा कि ट्रेविस स्कॉट या ड्रेक के गानों में होता है। वो क्या करते हैं, सभी नोट्स की जो ये पिच वेरिएशन है एकदम जीरो कर देते हैं।
ਆਪਣਾ ਮੈਂ ਸੁਭਾਅ ਜੱਟਾ ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ
अब विब्राटो काफी कम हो गया, लेकिन ऑब्वियसली नोट जो है वो नीचे की तरफ चला गया। मैंने इसे सिलेक्ट किया, ये पकड़ा, ऊपर कर दिया, फिर सुनते हैं।
ਆਪਣਾ ਦੇਣਗੇ ਸੁਭਾਅ ਜੱਟਾ ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣਗੇ।
राइट। तो थोड़ा अजीब सा लग रहा है, लेकिन इस तरह से हम ऑब्वियसली मैंने थोड़ा एग्जैजरेट करके आपको दिखाया है, लेकिन इस तरह से हम पिच को मॉड्यूलेट भी कर सकते हैं और सभी सुरों को अपनी सही जगह पर रख भी सकते हैं। अब मान लीजिए मैं सुर को कट करना चाहूं तो बहुत ही आसान है। मैं यहां जाता हूं नोट सेपरेशन टूल, ये सिलेक्ट किया, यहां गया, डबल क्लिक, दो क्लिक्स हो गए, वापस से ये पकड़ा, ठीक है, सुनते हैं,
ਆਪਣਾ ਮੈਨੂੰ ਦੇਣਗੇ ਵੇ।
राइट, कितना ही आसान। वो थोड़ा अजीब सा लग रहा है क्योंकि ऑब्वियसली उसकी जो वेरिएशन है, जो पिच की मॉड्यूलेशन है, वो एकदम मैंने जीरो कर दी थी। बहुत ही सिंपल है, कहीं भी किसी भी नोट को मैंने वॉल्यूम बढ़ाना हो, कुछ भी करना हो, बहुत ज़्यादा इसके अंदर मेरे पास सेटिंग्स हैं, हम कहीं भी कुछ भी यहाँ से कर सकते हैं। फिलहाल यहाँ पर मैं आपको एक ओवरव्यू देना चाहता था melodyne का कि किस तरह से आज की डेट में इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आप यहाँ देखेंगे, मैं राइट क्लिक करता हूँ और यहाँ से मैं जाता हूँ ओपन स्केल, तो आप देखेंगे मेरे पास काफ़ी सारे स्केल्स भी आ जाते हैं वर्ल्ड लेवल पर। और हम यहाँ से जाएंगे इंडियन, और आप देख सकते हैं भैरव, भैरवी, बिलावल, कितने ही तरह के हमारे पास अलग-अलग स्केल भी आ जाते हैं। तो बहुत ही वर्सेटाइल है, वर्ल्ड स्टैंडर्ड बन चुका है melodyne. आपने देखा है एफएल स्टूडियो के अंदर न्यूटोन होता है, पिच एंड वॉर्प क्यूबेस के अंदर होता है। लोग अपने अपने स्टूडियो, अपने अपने सॉफ्टवेयर के अंदर यूज करते हैं, बहुत अच्छी बात है। लेकिन हम किसी और स्टूडियो में जाते हैं, उसके सॉफ्टवेयर के ऊपर जो पिच एंड वॉर्प हो गया या न्यूटोन हो गया, हमारा हाथ सेट नहीं होता। इसलिए ये एक्सटर्नल प्लगइन जो है melodyne, ये एक स्टैंडर्ड बन गया है जो एफएल स्टूडियो में भी चलता है, Studio One में भी चलता है, क्यूबेस में भी चलता है, सभी सॉफ्टवेयर में, एबल्टन में भी चलता है। और इसके अंदर तो आपने देखा ही है, मैंने आपको दिखाया है, बाय डिफॉल्ट अंदर ही मिल जाएगा। मिलते हैं अगले लेक्चर में, तब तक के लिए Dev next level signing out. नमस्ते।
Next level.